दोस्तो किसी भी चीज के लिए सोचना हमारी लाइफ में एक आम बात है और अपने लेवल पर हर कोई सोच विचार करता है अगर बात करें एक स्टूडेंट की तो उसे अपने करियर की टेंशन रहती है एक बिजनसमेन अपने बिजनसमें हुए प्रॉफिट एल लॉस के बार करने लग जाते हैं तो इससे हम डिप्रेशन की और बढ़ते हैं और इवन रात को अच्छे से सो तक नहीं पाते और बहुत परिसान हो जाते हैं इस वज़े से कोई सॉलिशन भी हम इन प्रॉब्लम्स का नहीं ढूंड पाते बहुत से लोग अपने पास्ट को कोशने लग और अपने फ्यूचर के बारे में चिंता करने लग जाते हैं उस फ्यूचर के बारे में जिसके लिए उनके पास कभी कोई प्लान ही नहीं होता और इस चिंता में अपने प्रिजंट को भी नहीं जी पाते इसलिए दोस्तो आज मैं इस टॉपिक पर बहुत फेमस बुक How to Stop W के बारे में बात करने वाला हूँ यह बुक डेल कारनेगी ने लिखी है दोस्तो इस बुक के और भी पार्ट आने वाले हैं इसलिए चैनल पर बने रहिएगा और इस वीडियो को लास तक जरूर देखना आई होप कि इस वीडियो के बाद आप अपने प्रॉब्लम्स को एक घरवालों तक या फिर उनके रिस्तेदारों तक पहुचाना होता था और जो लोग घायल हो जाते उनको हस्पिटल तक पहुचाना पड़ता था तो इन सब चीजों को लेकर वो बहुत डरने लग गए थे कि वो इस काम को अच्छी से कर पाएंगे या नहीं और सोचने लग गया था कि वो दुबारा से कभी ठीक नहीं हो पाएंगे तब इस दोरान उन्हें एक आर्मी डॉक्टर ने सला दी कि तुम्हारी हालत बस मेंटली तोर पर खराब है डॉक्टर ने टेट से कहा कि तुम अपनी लाइफ को एक आर ग्लास की तरो समझो मतलब एक रेद की घड की तरो जिसमें से धीरे धीरे रेद के कर्ण घड़ी के टॉप से बॉटम की तरफ जाते हैं अगर तुम्हार हम चाहेंगे भी तब भी हम एक टाइम पर एक से ज़्यादा रेद के कर्ण पास नहीं करा सकते बिना उस घड़ी को नुकसान पहुचाए हुए तब डॉक्टर कहते हैं हम जब सुबह उड़ते हैं तब हमारे माइंड में बहुत सारे विचार आते हैं कि हमें ये भी करना है वो भी करना है हम सब टास को एक सांथ पूरा करने की सोचते हैं और इस चक्कर में एक भी काम पूरा कर नहीं पाते हैं और नहीं उसको करने का डिसिजन ले पा सकते हैं एक बहुत अच्छा कोट है अबर में बिजनस इज नॉट टू सी वट लाइस डिमली एट डिस्टेंस बट टू डू वट लाइस क्लेरली एट हैंड मतलब हमारा में काम है जो दूर दुदला दिख रहा है उस पर फोकस नहीं करना बलकि जो हमारे पास में है उस पर हम ऐसे maximum लोगों को यहीं लगता है कि कास मेरी सारी परिसानिया एक सांथ दूर हो जाती मेरे सारे काम हो जाते और इसी चक्कर में एक काम को पूरा करने का decision भी नहीं ले पाते इससे बस stress बढ़ता है और काम भी नहीं हो पाता इसलिए हमेसा कोसिस करो कि एक टाइम पर सिर् solving worry situation विलियम एच करियर एक brilliant engineer थे जिन्होंने air conditioning industry को launch किया और New York में world famous career corporation को चलाया जब वो यंग थे तो एक Buffalo force company के लिए काम करते थे तब उनके company द्वारा एक device installment का assignment दिया गया वो device उन्हें Pittsburgh plate glass company में install करनी थी जो gas cleaning में काम आती थी तो उस assignment के दौरान उन्होंने device को install तो कर दिया था और वो device काम भी कर रहे थी पर वो device उनकी company के guarantee के अनुसार काम नहीं कर पाई तो इस बात को लेकर विलियम बहुत परेसान हो गए थे finally उन्होंने decide किया कि चिंता करने से कुछ नहीं होगा उनको कुछ ना कुछ solution ढूड़ना पड़ेगा तब उन्होंने जो three step technique यूज की वो उनके बहुत काम आई और बाद में उस techniques को वो life के हर वरी situations में यूज करते थे तो step number one है problem को बिना डरे वे इमानदारी और पूरी सचाई के साथ analyze करो और सोचो कि इस problem से सबसे बुरा तुम्हारे साथ क्या हो सकता है William बताते हैं कि इस problem से उनको ना कोई jail भेजने वाला है और ना ही कोई उन्हें गोली मारेगा पर हो सकता है कि उनकी job चले जाए या फिर company को वो device हटानी पड़े और जिससे उन्हें 20,000 डॉलर का नुकसान होगा step number two अगर जरुरत पड़े तो उस बुरी situation को accept करो जो तुम्हारे साथ उस problem से होने वाली है अब William ने accept कर लिया था साथ job चले जाएगी और ऐसा हुआ तो मैं दूसरी job ढून सकता हूँ और ये मान लेंगे कि 20,000 डॉलर एक नई gas cleaning technique के experiment पर खर्च हो गए और इतना सोचने के बाद William थोड़ा relax हो गए और finally वो step three की और बढ़ते है step three है accept करने के बाद सान तरीके से उस बुरी situation को improve करने की सोचो कि तुम उसे कैसे एक बहतर situation बना सकते हो और तब William उस 20,000 डॉलर के loss को कम करने के बारे में सोचने लग जाते है और काफी research करने के बाद उन्हें पता चलता है कि अगर वो additional equipment पर 5000 डॉलर का investment और करे तो problem solve हो सकती है और ये investment काम कर गया जिससे उनके firm को 20,000 डॉलर के नुकसान के बजाए बाद में 15,000 डॉलर का फाइदा हुआ William अगर सिर्फ problem के बारे में चिंता करते रहते तो वो कभी भी इस problem को solve नहीं कर पाते क्योंकि सिर्फ चिंता करने से हमारी concentrate करने के ability खतम हो जाती है और हमारा दिमाग इधर से उधर भागने लगता है और हम कोई decision भी नहीं ले पाते psychology कहती है कि अगर आप किसी बुरी situation को face करने के लिए पहले से ही prepare हो तो आप उस problem को आसानी से face कर सकते हो उस पर concentrate करके उसका solution ढूण सकते हो दोस्तो आई होब कि आपको ये 3 step technique अच्छे से समझ आ गई होगी और आप इसे अपनी life में जरूर follow करेंगे और दोस्तो अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो please like कीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और ऐसी learning वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए और notification bell को press करना ताकि आप सबसे पहली हमारी वीडियो देख सके Thank you दोस्तो